तकरीबन 20-25 दिन होने को आ गए कि अब तक भी मंत्रिमंडल का गठन नहीं हो पाना और ना उनके बारे में कोई चर्चा होना, ये
कि अगर vasundhara raje मुख्यमंत्री नहीं बनेंगी तो नाराजगी साफ तौर पर देखने को मिलेगी। तो नाराजगी देखने को भी मिली और अब वही बात यहाँ पर आती है कि चलिए मुख्यमंत्री नहीं बनाए हैं तो उनके विधायकों को मंत्रिमंडल में कोई बड़ी जगह यहाँ पर मिलती हुई नजर आए।
नमस्कार, SPN9NEWS आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं अक्षय अग्रवाल। स्वागत है आप सभी का SPN9NEWS की खास पेशकश में 2024 का चौकीदार कौन, राजस्थान का मुख्यमंत्री कौन होगा। रविवार 3 दिसंबर को जब चार राज्यों के चुनावी परिणाम सामने आए तो उसमें राजस्थान की 199 विधानसभा सीटों पर मतदान हुआ था, उनके भी परिणाम सामने आए, जिसमें BJP ने 115 सीटों पर जीत दर्ज करके सत्ता का रास्ता दोबारा से राजस्थान की राजस्थान की सत्ता का रास्ता तय कर लिया। लेकिन जब BJP ने राजस्थान की सत्ता का रास्ता तय तो कर लिया था, लेकिन पूरी तरह से तय नहीं किया था, क्योंकि ना तो पार्टी की तरफ से यह निर्धारित था कि राजस्थान का मुख्यमंत्री कौन बनेगा और ना ही यह तय था कि उस मुख्यमंत्री के बाद उप मुख्यमंत्री और यहां मंत्रिमंडल में क्या कुछ होने वाला है। लेकिन जिस तरह से 3 दिसंबर को चुनावी परिणाम सामने आए, उसके बाद करीबन 7 से 8 दिन का वक्त BJP आलाकमान ने लिया और फिर bhajanlal sharma के रूप में राजस्थान को नया मुख्यमंत्री भारतीय जनता पार्टी ने दे ही दिया। लेकिन अब जब भारतीय जनता पार्टी ने नया मुख्यमंत्री दे दिया, इसके साथ ये सवाल तो खत्म हो गया कि नया मुख्यमंत्री कौन होगा, जवाब इसका मिला bhajanlal sharma. लेकिन अब सवाल उठ खड़ा हुआ है कि मंत्रिमंडल का विस्तार कब होगा। इस बीच आपको बता दें कि राजस्थान में 19 जनवरी से यहां पर बजट सत्र विधानसभा का शुरू होना है और उससे पहले कहीं ना कहीं यहां पर उम्मीद है कि राजस्थान सरकार का मंत्रिमंडल का गठन हो जाना चाहिए, ये यहां पर उम्मीद लगाई जा रही है। लेकिन इस समय जो स्थिति चल रही है उससे कतई ऐसा नहीं लग रहा कि राजस्थान में जल्द से जल्द मंत्रिमंडल का गठन होता हमें नजर आए। बता दें आपको कि राजस्थान में 200 विधानसभा सीटें आती है, जिसके अंतर्गत 30 शख्स को, 30 लोगों को यहां पर मंत्रालय आवंटित किए जा सकते हैं, जिसमें से एक मुख्यमंत्री bhajanlal sharma पहले ही हो चुके हैं। इसके अलावा दूसरी यहां पर दिया कुमारी है जो एक मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री है, और तीसरे यहां पर प्रेमचंद बैरवा जो यहां पर दूसरे सूबे के उप मुख्यमंत्री है। इसके बाद यहां पर 27 और व्यक्तियों को मंत्रालय आवंटित किए जाने हैं। लेकिन यहीं पर अब राजस्थान में BJP के लिए पूरा पेंच फंसा हुआ है। पेंच इस कदर फंसा हुआ है कि राजस्थान में जिस तरह से 115 विधायक भारतीय जनता पार्टी के जीत करके आ गए हैं, लेकिन अब सवाल यह है कि इन 115 में से जिन 27 को अब मंत्रालय आवंटित किए जाएंगे, उन 27 विधायकों में यहां vasundhara raje गुट के कितने विधायक होंगे और अन्य दल के यहां कितने विधायक होंगे, और इसी को लेकर के इस समय राजस्थान की सियासत में रस्साकस्सी का दौर जारी है। सवाल उठ रहे हैं कि vasundhara raje को जिस तरह से मुख्यमंत्री का पद नहीं दिया गया, तो क्या इस तरह से अगर उनके विधायकों को दरकिनार मंत्री मंत्रिपरिषद में यहाँ पर किया गया, अगर यहाँ मंत्रालय में उन्हें उनके विधायकों को दरकिनार किया गया तो क्या इससे वसुंधरा राजे बागी सुर अख्तियार कर ली? और इसके अलावा और भी कई सवाल हैं जिन्हें जानने की कोशिश हम न्यूज रूम में मौजूद अपने ही साथियों से करेंगे। सबसे पहले अमन जी हम हमारे साथ हैं, अमन जी से सवाल लेंगे। केमन जी, अब 27 लोगों का चयन होना है, साफ तौर पर अगर देखा जाए उन 27 लोगों को राजस्थान में जितने भी तमाम मंत्रालय हैं वे आवंटित किए जाएंगे और 27 लोगों के लिए BJP के पास यहाँ 113 से करीब 114 चेहरे हैं। तो क्या इसमें वसुंधरा राजे के गुट के जो विधायक हैं उन्हें मंत्रालय मिलने की संभावनाएं हैं?
देखिए बिल्कुल, और पहली बात अगर आप देखें कि तकरीबन 20-25 दिन होने को आ गए कि अब तक भी मंत्रिमंडल का गठन नहीं हो पाना और ना उनके बारे में कोई चर्चा होना, ये बताता है कि कहीं ना कहीं कोई अंदर खाने में ऐसा पेच फंसा हुआ है जो आपस में जो रस्साकशी है, आपस में जो एक तालमेल पूरी तरह से गड़बड़ाया हुआ है, वो कहीं ना कहीं इसकी वजह है। क्योंकि राज्य ग्रुप हो या दिया कुमारी का ग्रुप हो या फिर कह सकते हैं कुछ और नेताओं का ग्रुप हो, क्योंकि कई तरह के ग्रुप इस समय एक्टिव नज़र आ रहे हैं और लगातार ऐसी कोशिश है कि BJP में अपना प्रभाव ज़्यादा बढ़ाने की जो अपना अपना कह सकते हैं कि जो प्रयास है वो इसमें ज़्यादा नज़र आता है। क्योंकि दिया कुमारी से भी आपको याद होगा जब पूछा गया था राजे के बारे में तो उन्होंने भी कहा था कि इसके बारे में मैं बात करना नहीं चाहती। तो ऐसे में आपस का जो माहौल है उतना बेहतर नज़र नहीं आ रहा और यही वजह है कि लगातार अपना प्रभाव ज़्यादा स्थापित करने के लिए ये जो मंत्रिमंडल का गठन है इसका कह सकते हैं तारीख पर तारीख जो है वो बढ़ती चली जा रही है। और अब देखिए आज तेईस चौबीस में हम बात कर रहे हैं कि अभी भी उनके यहाँ पर कोई भी ऐसा कह सकते हैं चेहरा पूरे पुख्ता तौर पर नहीं बन पा रहा है कि जिसको लेकर ये कहा जाए कि हाँ भाई ये जो है इनके ऊपर मंत्री बनने का ठप्पा लगने वाला है, चाहे बालकनाथ हो या जो बाल मुकुंद हो या कुछ और नाम हो, लगातार सबके बारे में कयासबाजियाँ तो हैं, लेकिन अभी नाम कंफर्मेशन होने का किसी का भी कह सकते हैं निकल कर सामने नहीं आ रहा है, जो ये बता रहा है कि आपस में जो तालमेल है वो किस तरह से बिगड़ा हुआ है और अभी भी अपना प्रभाव ज़्यादा जमाने के लिए चाहे राज्य ग्रुप हो या फिर BJP आला कमान हो, वो भी कहीं ना कहीं आपस में उनके तकरार देखने को मिल रही है। और इसी वजह से राजस्थान में अभी तक जो सरकार को सुचारू तरीके से काम शुरू कर देना चाहिए था वो दिखाई नहीं पड़ रहा है। अब आप देखें तो कल ही राजस्थान के अंदर एक पुजारी की हत्या कर दी जाती है, उसको लेकर कोई बात नहीं करना चाहता, क्योंकि अभी जब तक आप पूरी सरकार को प्रॉपर वे में नहीं चलाएंगे तो मुझे लगता है कि इस तरह के मामले लगातार सामने आते रहेंगे। इसीलिए सरकार का जो काम है वो क्योंकि पूरे बहुमत से आई है तो कोई परेशानी दिक्कत होनी नहीं चाहिए, लेकिन आपस में इतने गुटों में बटे हुए हैं कि वो चीज़ कहीं भी मुकम्मल नहीं हो पा रही।
यहाँ पर आपने बाबा बालकनाथ का जिक्र किया, उन्हें लेकर इस समय चर्चाएं चल रही हैं कि बाबा बालकनाथ को राजस्थान सरकार में गृह मंत्रालय दिया जा सकता है, जबकि जो वसुंधरा राजे गुट के विधायक है उसमें कई ऐसे दिग्गज नेता हैं जो कहीं ना कहीं दावेदार हैं गृह मंत्रालय मिलने के।
अगर बाबा बालकनाथ को गृह मंत्रालय दिया जाता है, जो निश्चित तौर पर बाबा बालकनाथ अगर हम कहें कि आला कमान के अपने विधायक आला कमान की पसंद है तो गलत नहीं होगा, क्या इससे भी वसुंधरा से रिश्तों में फर्क पड़ेगा?
जाहिर बात है। और देखिए यही बात लगातार हो रही है कि किस तरह का कह सकते हैं कि जो मंत्री पद है वो मिलना चाहिए। मंत्री तो बन ही जाएंगे उसमें दोनों गुटों में से, लेकिन जो अधिक प्रभावशाली मंत्रालय हैं वो कैसे हमारे हाथ आए, इसको लेकर सारी जद्दोजहद होगी। क्योंकि चाहे दिया कुमारी की बात करें या फिर आप जो है चाहे बाबा बालकनाथ की बात करें या किसी और विधायक की बात करें, लगातार उनको ये है कि उनको कैसे बेहतर जो कह सकते हैं कि उनको जो है मंत्रालय मिले, इसी की पूरी लड़ाई है। और मुझे नहीं लगता कि लड़ाई इतनी जल्दी ख़त्म होने वाली है, क्योंकि अभी भी इसको लेकर कोई भी अंतिम फैसला नहीं है। हालांकि खबरें आती हैं कई बार कि आ, कभी अमित शाह इसके बारे में बात करने वाले हैं, कभी जे जो नड्डा है वो बात करने वाले हैं, पीएम मोदी बात करने वाले हैं, तमाम BJP के वरिष्ठ नेता बात करने वाले हैं, लेकिन अभी तक भी इसका कोई हल निकल कर सामने नहीं आया, क्योंकि आपस में ही इस तरह का जो तकरार देखने को मिल रही है, जो कहीं ना कहीं ये बता रही है कि फिलहाल BJP के लिए राजस्थान में जो स्थिति है वो बेहतर नहीं है।
फिलहाल BJP के लिए राजस्थान में जो स्थिति है वो बेहतर नहीं है और लड़ाई इस बात की ही है कि मंत्रालय तो मिल जाएगा यहाँ पर, लेकिन मंत्रालय कौन सा मिलेगा, किसे किस विभाग का यहाँ पर मंत्री बनाया जाएगा। नाज़रीन, लड़ाई क्या इसी बात की है कि मंत्रालय किस चीज़ का मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर बाबा बालकनाथ को लेकर के बात आ रही है कि उन्हें गृह मंत्रालय दिया जा सकता है और वहीं vasundhara raje अब मुख्यमंत्री नहीं बनी है तो निश्चित तौर पर चाहेंगी कि उनके जो विधायक हैं उन्हें अच्छे बड़े यहाँ पर जिम्मे ज़्यादा जिम्मेदारी वाले मंत्रालय मिले। क्या लगता है वाकई में?
देखिए बिल्कुल हाँ, क्योंकि vasundhara raje जब मुख्यमंत्री बनने की रेस में नजर आ रही थी तो उस वक्त भी यही देखा गया था कि मुख्यमंत्री vasundhara raje ही होनी चाहिए। उसके बाद तमाम समर्थक विधायकों ने ये कहा कि अगर vasundhara raje मुख्यमंत्री नहीं बनेंगी तो नाराजगी साफ तौर पर देखने को मिलेगी। तो नाराजगी देखने को भी मिली और अब वही बात यहाँ पर आती है कि चलिए मुख्यमंत्री नहीं बनाए हैं तो उनके विधायकों को मंत्रिमंडल में कोई बड़ी जगह यहाँ पर मिलती हुई नजर आए, और ऐसे में अगर मंत्रालय में कोई बड़ी जगह vasundhara raje के समर्थकों को अगर नहीं मिलती है तो सीधे-सीधे तौर पर नाराजगी और भी ज़्यादा बढ़ती हुई नजर आ सकती है, जो भारतीय जनता पार्टी के लिए ठीक नहीं रहेगा। तो आप जैसे बात करें कि बाबा बालकनाथ को यहाँ पर मंत्रालय देने की बात आ रही है सामने, तो वहीं vasundhara raje की बात करें तो वहाँ भी उनके विधायकों को यहाँ पर जगह ज़रूर दी जाएगी, जहाँ तक मुझे लगता है, और इसी वजह से इतनी देरी अभी होती हुई नजर आ रही है।
यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर देरी हो रही है और देरी केवल मंत्रिमंडल के गठन में ही नहीं, मंत्रिमंडल के विस्तार में ही नहीं, बल्कि यहाँ पर सात से आठ दिन का समय यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी ने उस वक्त भी लिया था जब तीन दिसंबर को चुनावी परिणाम जगजाहिर हो गए थे। उसके बाद भी पार्टी ने सात से आठ दिन का वक्त लिया था bhajanlal sharma के नाम तक पहुंचने के लिए, क्योंकि राजस्थान इन तीन राज्यों में वो राज्य था जहां पर मुख्यमंत्री पद के लिए BJP के पास सबसे ज्यादा चेहरे थे और इसीलिए दुविधा भी BJP के पास सबसे ज्यादा थी। दुविधा की बात चल रही है, प्रियांशी यहाँ साथ है। प्रियांशी, यहां पर सवाल रहेगा उन्नीस दिसंबर, उन्नीस जनवरी को लेके। 19 जनवरी से राजस्थान विधानसभा का बजट सत्र शुरू हो रहा है, जिसकी तारीख पहले ही आगे बढ़ाई जा चुकी है और अब तक भी मंत्री, अ, मंत्रालय का यहां पर गठन नहीं हुआ है। क्या लगता है उससे पहले तक सरकार बनकर तई-, अ, तरीके से अपना जो है काम कर पाएगी या इसी तरह की स्थिति, अ, बनी रहेगी?
देखिए, फिलहाल देखा जाए BJP आलाकमान जिस तरह से फैसले लेते हुए नजर आ रहे हैं, मंत्रिमंडल का जो गठन होना है उसको लेकर जो दावे किए गए हैं वो ये है कि 23 या 24 दिसंबर को मंत्रिमंडल का विस्तार किया जा सकता है। लेकिन जो दाव फंसता हुआ नजर आ रहा है वो वसुंधरा राजे सिंधिया की वजह से। फिलहाल देखा जाए bhajanlal sharma ने यहाँ पर जिस तरह से बैठकें की हैं आलाकमान के साथ और आलाकमान ने यहाँ पर जिस तरह से फैसले सुनाए हैं, क्योंकि जो लिस्ट तैयार की गई थी उसका फाइनल टच भी कहीं ना कहीं दिया जा चुका है। अमित शाह के पास वो संभावित लिस्ट पहुंची थी। अब यहाँ पर देखा जाए वसुंधरा राजे की वजह से दावपेच इस वजह से फंस रहे हैं क्योंकि ये कहा गया कि वसुंधरा राजे सिंधिया के जो विधायक हैं उन्हें कहीं ना कहीं इसमें जगह नहीं मिलती है, तो उनके कड़े तेवर देखने को मिलेंगे। क्योंकि BJP आलाकमान का जो फैसला है वो ये है कि इस बार के मंत्रिमंडल का जो गठन होगा उसमें नए नए चेहरों को आगे किया जाएगा। तो 23 या 24 दिसंबर को मंत्रिमंडल का विस्तार यहाँ पर किया जा सकता है, क्योंकि जो राज्यपाल है कलराज मिश्रा वो उदयपुर में है और उनकी वापसी के बाद ही तुरंत विस्तार कर दिया जाएगा। अब यहाँ पर बात सिर्फ वसुंधरा राजे सिंधिया पर अटकी हुई है। अगर यहाँ पर वो वाकई में मान जाती हैं, अगर उनके विधायकों को जगह नहीं मिलती है तो भी वह मान जाती हैं, स्वीकार कर लेती हैं इन फैसलों को, तो जाहिर है कि मंत्रिमंडल का विस्तार यहाँ पर पहले ही हो जाएगा। क्योंकि प्रदेश में अब उन्हें जिस तरह से सरकार चलानी है और जिस तरह से यहाँ पर एक्शन लेते हुए नजर आए हैं, पेपर लीक के मामले पर एसआईटी का गठन भी किया गया है, तो इससे जाहिर है अक्षय कि यहाँ पर प्रदेश में BJP जो सरकार चलाती हुई नजर आएगी 2024 से पहले ही उन्हें ऐसे फैसले जरूर लेने पड़ेंगे।
वसुंधरा राजे के कड़े तेवर देखने को मिल सकते हैं। अगर जिन 27 विधायकों का अब चयन होना है, जिनमें मंत्रालय आवंटित किए जाएंगे यहाँ पर, अगर उसमें वसुंधरा राजे समर्थक विधायक नहीं होती या बिल्कुल गिने चुने विधायक होते हैं, तो सीधा सवाल यह है क्या वे बागी सुर अख्तियार कर लेंगे अब जाकर के?
देखिए अक्षय, अभी वसुंधरा राजे सिंधिया ने जिस तरीके से सारे फैसलों को स्वीकार किया है, मुझे नहीं लगता कि उनके बागी तेवर देखने को मिलेंगे। बेशक यहाँ पर 60 से अधिक विधायक उन, उनके रिसोर्ट पर पहुंचे, उनके साथ मुलाकात की, क्योंकि उनका कहना ये रहा कि उन्हें मुख्यमंत्री बना देना चाहिए, लेकिन BJP आलाकमान नहीं माने। लेकिन वसुंधरा राजे सिंधिया जो साफ तौर पर कहती हुई नजर आई कि वो राजस्थान में रहकर ही अपनी भूमिका को निभाना पसंद करेंगे, दिल्ली की सियासत में वह एक्टिव ही नहीं होना चाहती हैं। लेकिन कहीं ना कहीं जिस तरीके से जेपी नड्डा ने अपनी बात करी, जिस तरह से उन्हें प्रस्ताव दिया गया, उस प्रस्ताव को उन्होंने ठुकरा दिया विधानसभा अध्यक्ष का। लेकिन अब यहाँ पर वसुंधरा राजे के लिए कई ऐसे विकल्प हैं, मुझे नहीं लगता कि विधायक उसे अस्वीकार करते हुए नजर आएंगे। इसके बाद यहाँ पर BJP जरूर उनके लिए सोच विचार करेगी। दिल्ली की सियासत तो है ही, लेकिन इसके अलावा यहाँ पर राजस्थान में भी उनके लिए सोच विचार किया जाएगा। और ऐसे में बागी तेवर अगर देखने को मिले तो 2024 में आलाकमान को भारी नुकसान होगा। तो इस वजह से देखा जाए BJP आलाकमान को यहाँ पर हर एक फैसला सोच समझ कर लेना पड़ेगा।
बिल्कुल, यहाँ पर BJP आला कमान को हर एक फैसला सोच समझ कर लेना होगा, क्योंकि जिस तरह से मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को भारतीय जनता पार्टी ने दक्षिण भारत के छह राज्यों की जिम्मेदारी दी है, उन छह राज्यों की जहां पर 131 लोकसभा सीटें आती हैं और वहां पर अगर BJP अब यानी 2024 के लोकसभा चुनावों में बेहतर प्रदर्शन करती है तो निश्चित रूप से शिवराज सिंह चौहान को 24 में अगर BJP जीत जाती है तो फिर उन्हें केंद्रीय मंत्रिमंडल में अच्छी और बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है। कुछ ऐसा ही यहां पर vasundhara raje को लेकर भी देखने को मिल सकता है, क्योंकि vasundhara raje हालांकि यहां पर राजस्थान विधानसभा के स्पीकर पद के लिए यहां पर अपनी मनाही कर चुकी है, लेकिन जिस तरह से उनका यह भी कहना है कि वे दिल्ली ना जाकर राजस्थान में रहकर ही राजस्थान की सियासत में अपनी सक्रियता रखना चाहती है, तो देखना होगा कि अब vasundhara raje का क्या कुछ कदम आगे रहता है अपनी सियासत को लेकर और BJP आलाकमान वसुंधरा को लेकर क्या कुछ फैसले लेता हुआ नजर आता है। आपको उस पर क्या लगता है कि वसुंधरा का अगला रुख क्या होगा अगर उनके समर्थित विधायकों को मंत्रालय नहीं दिए जाते? इस पर आपकी क्या कुछ राय है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। फिलहाल के लिए इस पेशकश में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें SPN9NEWS।